चोले बटूरे हर कोई चाहता है कि जैसे मार्केट में चोले बटूरे बनते हैं वैसे हम भी घर पर बनाएं हर बाल ट्राई करते हैं वर्ट प्रॉपर तरीके से नहीं बना पाते हैं तो आज मैं आपको चोले बटूरे बनाने की इतनी असान रेसिपी बताऊंगा उससे आप में एक कप चने लिया है कावली चने का मैं यूज़ कर रहा हूँ चनों को अच्छी तरह से आपने पहले धो लेने दो से तीन पानी से धोने के बद आप इनको ड्रेक्टली कुकर में डाल दीशे और इसके बद आपने इसमें पानी एड़ करना है पानी के यूज़ आपने थोड़ा सा ज़्यादा करना है क्योंकि चने बॉयल होने के बाद ये अच्छे से फूलते भी है तो ये दिखे पानी भी एड़ कर दिये साथ में आपने इसमें आदा छोड़ा चमच नमक एड़ करना है थोड़ा से इसमें कलर वाली मिर्ची एड़ करेंगे देगी मिच पॉर्डर थोड़ा सा अपने इसमें हल्दी पॉर्डर एड़ करना है इसके साथ में एक से दो छोड़े चमच आप इसमें ओल या गी डाल दीचिए इससे चने फटते नहीं है और जब कुकर में सीटी आती है न पानी बाहर नहीं आता है एक तेश पत्ता, एक बड़ी लाइची इसके साथ में एक स्टीक आपने दार्चनी के एड़ करनी है तीन से चार आप इसमें लॉंग डाल दीजिए और तीन से चार आपने चोटी लाइची डालनी है अजवाइन एड़ करनी है जल्दी डाइचेस में डाइचेसं का काम करेंगी एक चोटा चमच आपने इसमें बेकिंग पोड़ डालना है बेकिंग पोडर से आपके जो बड़ुरे बहुती बढ़ी तरीक्चे से फूलेंगे और अगर आपके बेकीं सोड़ा हो तो बेकीं सोड़ा का यूज भी आप बटूरे बनाने के लिए कर सकते हैं अच्छी तरह से मैंने सारे इंग्रिडिन्स को मिक्स कर लिया है फिर हम इसमें एक कप दूद आइड करेंगे दूद से आपके बटूरे बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे और एक मिठास भी आती है बटूरे खाने में साथ में आपने इसमें एक कप पानी भी आइड कर देना है तो कभी भी आप डो लगाते हैं तो डो लगाने के लिए पानी आपने थोड़ा-थोड़ा करके डालने या पर अच्छी तरह से दूदवा पानी को mix कर लेते हैं, देखिए मैदे को मैने पहले इकठा कर लिया है, अब हम गलती क्या करते हैं, मैदे को बहुत ज़्यादा गूंते हैं, तो मैदे को अब जितना और अच्छी तरह से आपका डो नरम भी हो जाएगा, यह देखिए आप देख सकते हैं, कितने अच्छी तरह से हमारा डो है सेट हो चुका है, तो यही तरीक होता है, बटूरे कर डो लगाने का मैदा गूंते का, और इसके पद आपने एक बॉल में ओल लगा लेने थोड़ और इस डो को बॉल में रख देते हैं, ताकि हमारा जो डो है, जिपके हलका सा ऊपर वी थोड़ा सा ओएगाय देते हैं, ताकि हमारा जो डो है उपर से सूखे भरगर कर देशें, 30 मिनिट का रहुट देना, आपने इस डो को तब तब चने बना लेते हैं, दो प्याज और मैंने ग्रेवी बनाने के लिए तो टमाटरों को आपने पीस लेना है और जो प्याज है इसको आपने फाइन चॉप कर लेना है बरही काट लेना है यहां मैंने कडाई लिए उसमें दो से तीन बड़े चमच ऑईल एट करेंगे जैसे आपका ओल थोड़ा सा गरम होचा है एक छोड़ा चमच आपने इसमें साबू चीरा एट करना है थोड़ी से आपने हींग डालनी है अच्छा फ्लेवर तो आएगा है का डाइजेशन के लिए बढ़ी होती है इसके साथ आपने बरही कट आप प्याज एट कर देना है गैस की फ्लेम आपने मीडियम टू हाई रखन यह तीखी नहीं होती है चाहता इसके साथ में एक छोड़ा चमच आपने इसमें धनिया पोर्डर और आदा चोड़ा चमच आपने इसमें जीरा पोर्डर डालना है थोड़ी से रोश की कसूरी में ठीव एट कर देते हैं और अगर आप चनों को थोड़ा सा ज़्यादा पोर्डर डालना है थोड़ा से इसमें पानी एट करेंगे पानी के साथ आपने चनों को घोल लेना है अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है इससे मसाले जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे और पकने में टाइम भी नहीं लगता है और मसाले जलते भी नहीं है और किये देखिए थोड़ी सी बारी कटी हरे मेर्च डालनी है एक छोड़ा चमच आप इसमें अधर गलसन का पेश्ट आइड कर दीजिए और अधर गलसन के पेश्ट को आपने मीडियम फ्ले में अच्छी तरह से पकाना है जब तक आपका पेश्ट पकेगा तब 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 प्याज में बहु तक अच्छी तरह से पकने के बाद ऑईल ना छोड़ दें तो यह देखिए मसालों ने ऑईल छोड़ दिया है फिर आपने इसमें पीस से टमाटर एड कर देने है और साथ में आपने इसमें आदा छोड़ा जमच नमक भी आड़ कर देने है अब आपने गयस की फ्लेम हाई क आपने टमाटरों को भी अच्छी तरह से पकाना है जब तरह टमाटर भी पकने के बाद ऑईल ना छोड़ते हैं ऊपर से कबर कर दीजिए तीन से चार मिन देकिन को पकने दीजिए और हमारे चनों को पकते हो लगए यहां पर 25 मिनिट हो चुके हैं चेक करेंगे चने पके ह हो जाता है ना तब ही निकालना यह देखिए कितने सॉफ्ट हो चुके हैं चने हमारे तो जब भी आपके बस चने बिगोने का टाइम ना हो तो आप इनको ऐसे भी बॉयल कर सकते हैं और यह देखिए लगवाट चार से पांच मिन तक मैंने मसालों को पका लिया है और हमारे मसाले अच्छी तरह सॉफ्ट हो चुका है बहुत ही बड़े कलर आ चुका है फिर आपने इसमें आदा छोड़े जमच आमचूर पाउडर डालना है आमचूर पाउडर की जगा आप अनारतना पाउडर का यूज़ भी कर सकते हैं यह जो बटूरे बाले चने है थोड़े से ठीकने तो आईगी आएगी अच्छा टेस्ट भी आएगा और के देखिए अच्छे से चनों को मैंने मैश कर लिया है इसका जो बचवे चने हैं वह भी पानी के साथ इसके अंदर एड़ कर देते हैं अब कई वर क्या होता है कि जब हम चने बोहिल करते हैं तो उनमें ना प बटूरे बले चने हैं थोड़े से ठीक बनाने हैं आपने ज़्यदा पतले नी बनाने हैं ताकि जब हम चनों के साथ बटूरों का वाइट बनाएना तो अच्छा वाइट बने हैं लाश्ट में आपने इसमें थोड़ा सा तनिया डालना है बरी कटो हरदनिया थोड़ा सा आपने इसमें गरमसाला पौडर डालना है अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं अगर आप इसमें चना मसाला डालना चाहिए तो डाह सकते हैं वैसे गरमसाला डालते हैं तो चना मसाला डालने की चूरत नहीं होती है तो इस तरह से आपने भटूरे बाले जो चने है न वो बना देखिए वो भी दिखाता हूँ, आपने जादतर हल्वाई लोग देखिए इस तरह से मैदे को बीवारे करते हैं, जूर से दबाते हैं जैसे जोर से दबाएंगे पेड़ा अपने आपी रौंड हो जायता है, जड़ा RUNDS करने ही जूट नहीं होते इसको के देख्ये तो इस तरह से आपने ना पेड़े बनाने है और यह देख्ये हलकी सी शेप दे दीजिए जलदा जो इसे Dealer जोर से निहीं गुमाना है बस इस तरह से पिल्कुल पेड़े बनाना इस तरह से पेड़े बनाएंगे साथ साथ में ही बटूरे बना सकते हैं हलका से ओपर ओईल लगा देते हैं ताकि पेड़े उपर से सूखे ना क्योंकि एक दम से सारे बटूरे तो आप बना नहीं सकते के करके बनाएंगे ना उपर से कबर करके रखती है, दोसे तीन मिन का रेश टीजिए, अब पहला तरीका पताता हूँ देखिए, पेड़ा लेने आपने, उसके ओपर ओईल लगाना है, ओईल लगाने के पद आपने इसको इस तरह से दबाना है देखिए, और साइडों को नब पतला कर लेजिए, उ उनको अपने पतला करना है, हाथों के ओपर घुमाएंगे इस तरह से, इस तरह से घुमाके भी आप भटूरे बना सकते हैं, जातरा हलवाई लोग ना इसी टेकनिक का यूज़ करते हैं, और हम भी होटल और रैशनल में इसी तरह से बनाते हैं, बड़ घर में इस तरीके से बड़ और रैशनल में बड़ बनाते हैं, लंबे बनाते हैं, आप गोल बनाना चाहिएं, गोल भी बना सकते हैं, बेलने के पड़ आपने इसकी साइडों को हलका सा दबा लेना है, दबाने से मैदा ऐकटा नहीं होताए, तुर देखिए, इस तरह से पकड़िए, और पकड जाता है और पल्टेंग की भी जूरत नहीं होती है क्योंकि बटूरा एक्तम से बख जाता है तो इसी तरह से आपने सारे बटूरों को बना लेना है और गरम-गरम चनों के साथ सरव कर देना है तो पीडियो अच्छा लगोगा लाइक शेयर कमेंट जुरूर कीजेगा